Hello friends, I hope you are doing well. I welcome you all to the current affairs GK Facts class for Science and Technology. तो ये June 2021 के Current Affairs का पार्ट है दोस्तों, और ये मेरे करंट अफेयर वर्कबुक प्रोग्राम का एक हिस्सा है। मैं हर महीने स्टूडेंट्स को फ्री वर्कबुक देता हूँ जो मेरे टेलीग्राम चैनल जो ये जिसका लिंक यहाँ पर दिया गया है उस पर अवेलेबल है। आप ये वर्कबुक डाउनलोड कर सकते हैं क्योंकि ये वर्कबुक में मैं आपको मंथली बेसिस पे फ्री में सिक्स न्यूज़पेपर्स का कंपाइलेशन देता हूँ। और ये वर्कबुक के रिलेटेड डिस्कशन हम लोग क्लासेस पे करते हैं Unacademy के ऐप पे, और मेरे प्रोफाइल पे अगर आप जाएंगे Unacademy पे तो वहाँ पर मेरे प्रोफाइल पे आपको ये फ्री क्लासेस मिल जाएंगी पूरी। और इन क्लासेस को अनलॉक कर सकते हैं आप पवनीत टेन कोड का प्रयोग करके। मंथली Current Affairs होता है, छः न्यूज़पेपर से कंपाइलेशन एक जगह मिल जाता है। दूसरा दोस्तों, ये जो GK Facts वाली क्लास है ये वो Current Affairs होते हैं जो छः न्यूज़पेपर में पाए जाते हैं बट जो एक प्रॉपर टॉपिक नहीं बन पाते। ये मिसलेनियस छोटे फैक्ट्स होते हैं, इंडिविजुअल फैक्ट्स होते हैं जिनके रिलेटेड सवाल आ सकता है लेकिन ये कोई बड़े टॉपिक में नहीं आते, तो उनको मैं यहाँ पे कराता हूँ। तो साइंस एंड टेक्नोलॉजी के टॉपिक्स की बात हो रही है और science and technology related current affairs हम ऑलरेडी कर चुके हैं और उसमें काफ़ी इंपॉर्टेंट इश्यूज़ जो हैं हम लोग डिस्कस करे हैं करंट अफेयर की क्लासेस में जून के महीने में, जिस पे सवाल की उम्मीद ज़्यादा बनती है मेन मेंस के एग्ज़ाम में भी। तो इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे जो जीके इंसो आइसोलेटेड फैक्ट्स हैं उनको कवर करेंगे। तो दोस्तों अगर देखा जाए ब्रॉडली तो साइंस एंड टेक्नोलॉजी के पांच टॉपिक न्यूज़ में रहे हैं, छोटे छोटे इश्यूज़ हैं, ज़्यादा बड़े नहीं हैं। तो आइए एक एक करके इनको देखते हैं हम लोग और इनके बारे में जानते हैं कि इनमें से क्या इन्फॉर्मेशन Prelims में, मेंस में कहाँ पर यूज़ हो सकती है और कैसे इनका प्रयोग किया जा सकता है। तो देखिए दोस्तों, सबसे पहला है यूवी रेज और कोविड नाइन्टीन। तो ऐसा माना जाता है कि जो यूवी रेज हैं वो स्टेरिलाइजेशन के पर्पज़ के लिए यूज़ वैसे भी की जाती हैं, तो उनका कोरोना वायरस को टैकल करने में भी काफ़ी मदद देगा। तो ऐसा बोला जाता है दोस्तों कि जो यूवीसी लाइट है ये बेसिकली कोरोना वायरस के जो माइक्रो ऑर्गेनिज्म है, जो उसके जो आरएनए और डीएनए है उसको डैमेज कर देगी। इनफैक्ट ये पॉइंट आपको इसलिए भी जानना ज़रूरी है क्योंकि यूवीसी लाइट का प्रयोग अभी हाल ही में भारत के पार्लियामेंट में किया गया है। तो संसद में क्लीनिंग करने के समय यूवीसी लाइट का प्रयोग किया गया था, ये सोच के कि हम लोग जो माइक्रो ऑर्गेनिजम्स कोरोना वायरस के जो हैं उनको बेसिकली हम एक तरीके से किल कर पाएंगे। तो ऐसा मेरा मानना है कि इसके रिलेटेड एक इंडिविजुअलिस्टिक स्टेटमेंट बन सकती है। तो इसमें जो सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट दोस्तों याद रखने वाला है वो यही है कि यूवी रेज जो है उनका स्टेरिलाइजेशन के लिए प्रयोग किया जाता है और काम किया जाता है। दूसरा, पीजो मटेरियल्स की अगर हम बात करें तो पीजो मटेरियल बेसिकली जो होते हैं ये इलेक्ट्रिक वोल्टेज को प्रोड्यूस करने के लिए इनका प्रयोग किया जाता है। ये ऐसे मटेरियल हैं जब मैकेनिकल स्ट्रेस के अंडर इलेक्ट्रिक वोल्टेज को प्रोड्यूस कर देते हैं और इलेक्ट्रिक करंट के एप्लीकेशन से क्या होता है कि इन मटेरियल्स में एक्सपेंशन देखा जाता है। तो जो मटेरियल है पीजो इलेक्ट्रिक प्रॉपर्टीज़ वाला, एक बहुत ही एडवांस्ड मटेरियल हमारे देश के साइंटिस्ट्स ने डिस्कवर करके अभी बनाया है और उस मटेरियल का नाम है जीआरपीसी। तो graphene reinforced piezo electric composite बोलते हैं इसको। तो ये बेसिकली क्या है, इसमें हम लोगों ने, हमारे जो साइंटिस्ट हैं उन्होंने लेड जर्कोनेट टाइटेनिएट का और graphene nanoparticles in epoxy base को यूज़ करके एक कॉम्बिनेशन में ये मटेरियल जो है graphene reinforced piezo electric composite बनाया है। तो ये आपको जो दो केमिकल्स का प्रयोग किया गया है, खास करके lead zirconate titanate and graphene nanoparticles in an epoxy base, ये याद रखना है। और जीआरपीसी जो है, जो graphene reinforced piezo electric composite बनाया है, ये काफ़ी यूज़फुल है ऐसा माना जाता है आर्टिफिशियल मसल्स जो बायोमेडिकल डिवाइसेस में होते हैं उनको बनाने के लिए, क्योंकि उनके प्रयोग से हम लोग जो है मटेरियल बना सकते हैं जो मल्टीपल डायरेक्शन में मूव करता है। अच्छा, पीजो इलेक्ट्रिक बेस्ड जो डिवाइसेस हैं ये रोबोटिक्स और सैटेलाइट इंडस्ट्री में भी यूज़ होते हैं। आपको जून के करंट अफेयर के साइंस एंड टेक्नोलॉजी में मैंने इंडिया के सैटेलाइट और स्पेस सेक्टर के बारे में चर्चा की थी, जिसमें मैंने आपको ये बताया था कि इंडिया जो है is basically slipping in the space launches, क्योंकि जो इंडिया है उसका स्पेस लॉन्चेस में एक प्रॉब्लम इसलिए आया है क्योंकि कोरोना काल की वजह से हमारे स्पेस लॉन्चेस कम हो गए हैं और हम आज की डेट में पूरे डेढ़ साल के समय में केवल तीन रॉकेट लॉन्चेस कर पाए हैं। इन कंट्रास्ट टू कंट्रीज़ जैसे कि जो यूएस है और चाइना है, ये कंट्रीज़ ने कोरोना काल का एक फ़ायदा उठाते हुए स्पेस लॉन्चेस को बढ़ाया है। और मैंने आपको ये भी चीज़ बताई थी कि बेसिकली जब हम स्पेस सेक्टर की इंडिया में बात करते हैं तो 2020 में भारत सरकार ने स्पेस सेक्टर में काफ़ी सारे रिफॉर्म्स किए थे और उन रिफॉर्म्स के कारण क्या हुआ था कि हम लोगों ने एक तरीके से जो प्राइवेट सेक्टर है उसको स्पेस सैटेलाइट लॉन्च करने की एक अनुमति दी थी और साथ में हमने ये भी बोला था कि जो स्पेस का डेटा इसरो गैदर कर रही है वो शेयर कर सकती है प्राइवेट सेक्टर के साथ। देखिए, उसका सबसे बड़ा कारण ये था दोस्तों कि मैंने आपको बताया था कि बेसिकली जो स्मॉल सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल है, न्यू स्पेस इंडिया लिमिटेड एक करके एजेंसी जो इसरो ने बनाई है, उसके थ्रू हम लोग जो है बेसिकली स्पेस में स्मॉल सैटेलाइट्स भेजेंगे, जिसका डेटा जो है प्राइवेट सेक्टर यूज़ भी कर सकती है और स्मॉल स्टेट सैटेलाइट लॉन्चेस जो हैं वो अपना खुद भी कर सकती हैं। और मैंने आपको एक चीज़ बताई थी दोस्तों, जो ये स्मॉल सैटेलाइट्स हैं इनका जो लॉन्चेज हैं ये भी पीजो मटेरियल के यूज़ से बनाए जाते हैं, तो ये आपको याद रखना है। लेकिन हमने एक चीज़ देखी थी कि अभी वो स्पेस वर्दी नहीं हुए हैं, जिसके लिए चार मिनिमम लॉन्चेज का रिक्वायरमेंट है। तो उस इशू के साथ ये पीजो मटेरियल के इशू को आप पढ़िएगा। और जिन दोस्तों ने वो क्लास अभी नहीं देखी है साइंस एंड टेक्नोलॉजी वाली, तो मैं उनको रिक्वेस्ट करता हूँ कि वो आज ही जाके Unacademy पे मेरे ऐप पे ये क्लासेस को आप वहाँ पर देखें। मेरे प्रोफाइल में आपको साइंस एंड टेक्नोलॉजी वाला क्लास में स्पेस लॉन्च वाला टॉपिक ज़रूर अच्छे से कर लीजिएगा, उसके रिलेटेड सवाल आना इस बार काफ़ी हमें इम्पोर्टेंट लगता है। अब देखें अगर हम आगे की बात करें, अगला टॉपिक जो है वो छोटा सा एक है M F S D two A है। ये एक बेसिकली ट्रांसपोर्टर प्रोटीन मॉलिक्यूल है दोस्तों, जो साइंटिस्ट ने बनाया है, जो ओमेगा थ्री एस को पुल करके ब्रेन ब्लड बैरियर को रिमूव करता है और उसके अक्रॉस ले जाता है। तो ये ज़रा याद रखिएगा, एक छोटा सा डिस्कवरी है ये। चीपेस्ट हाइड्रोजन पाथवे की अगर हम बात करें तो एल्यूमिनियम जो है बाकी बेस मेटल्स की तरह ऑक्सीजन को क्रेव करता है। जैसे हम खाने को क्रेव करते हैं वो ऑक्सीजन को क्रेव करता है, और एल्यूमिनियम अपनी तरफ ऑक्सीजन को एयर से और वाटर से, जो जल है और पान जो वायु है वहाँ से उसको खींचता है अपनी तरफ। लेकिन उस खींचने से भी उसके अपने ही लिमिटेशंस हैं कि वो रिएक्शन कर जाता है और रिएक्शन के कारण ऑक्साइड बन जाते हैं उसके सरफेस के ऊपर। तो एक तरीका जो साइंटिस्ट हमेशा यूज़ करते हैं उसको ओवरकम करने के लिए, वो क्या करते हैं कि जब एल्यूमिनियम ऑक्सीजन खींचता है एयर से और वाटर से और रिएक्ट करके ऑक्साइड बनाता है अपने सरफेस पे, तो क्या करते हैं साइंटिस्ट कि वो बेसिकली गर्म पानी का प्रयोग करते हैं एल्यूमिनियम नैनो पार्टिकल्स पे। तो जब वो गर्म पानी डालते हैं तो उससे क्या होता है, एल्यूमिनियम नैनो पार्टिकल्स पे तो एक तरीके से ऑक्साइड फॉर्मेशन रुक जाता है। बट ये इकोनॉमिकल तरीका नहीं है, महंगा तरीका है। तो इसका एक सस्ता ऑल्टरनेटिव आज की डेट में पाया गया है, वो ये है कि हम सी वाटर का प्रयोग, समुद्री पानी का प्रयोग कर सकते हैं, जो कि खारा पानी होता है, जो अल्कलाइन होता है, और उसको एल्यूमिनियम जो है हम स्क्रैप डीलर से लेके यूज़ कर सकते हैं। तो ऐसा देखा गया है कि अगर सी वाटर को हम लोग जो है कबाड़ी वालों से एल्यूमिनियम लेके स्क्रैप डीलर से उसके ऊपर रिएक्शन करें तो हाइड्रोजन एंड एल्यूमिनियम बनता है, और ये हाइड्रोजन फर्दर जो है कार्बन डाइऑक्साइड के साथ रिएक्ट करके एटमॉस्फेयर में मीथेनॉल भी बना सकता है। तो एक हाइड्रोजन पाथवे क्रिएट हो रहा है, आप समझ रहे हैं यहाँ पे पूरा इसी चीज़ के ऊपर इस टॉपिक की चर्चा थी। अब एक आखिरी छोटा सा इशू है दोस्तों जो है सिल्वर नैनो सैनिटाइजर। तो सैनिटाइज़र आज की डेट में वैसे भी उसका प्रयोग बढ़ गया है, बट जो मोस्टली सैनिटाइज़र है हमारे पास वो अल्कोहल बेस्ड सैनिटाइज़र है। ऐसा माना जाता है कि कई लोगों को जिनको अल्कोहल नहीं मिलता है तो वो विड्रॉल सिम्टम के कारण सैनिटाइज़र ही पी जाते हैं। तो उन चीज़ों से भी बचाव करने के लिए सिल्वर नैनो सैनिटाइज़र हमारे पास एक ऑल्टरनेटिव के सामने आया है। ये सिल्वर नैनो पार्टिकल यूज़ करता है जिससे कि जो वायरल का जो स्ट्रैंड आरएनए का है वो बेसिकली सिंथेसिस उसका रुक जाता है। तो सिल्वर नैनो पार्टिकल्स जो हैं उसमें एंटीवायरल एजेंट्स होते हैं जो एचआईवी वायरस के खिलाफ, hepatitis B virus, herpes simplex virus और कोविड के ऊपर काम करते हैं। तो इसमें basically glutathione capped silver nano particles होते हैं जो कोविड के प्रोलिफरेशन को स्लो डाउन कर देते हैं because of the release of silver ions. तो वो सिल्वर आयंस जो रिलीज होते हैं तो उसके कारण जो है वायरस का स्प्रेड इनहिबिट हो जाता है। तो ये चीज़ आपको बेसिकली सिल्वर नैनो सैनिटाइज़र के बारे में याद रखनी है। ये एक छोटी सी इनोवेशन है जो न्यूज़ में रही थी साइंस एंड टेक्नोलॉजी रिलेटेड। तो ये बस रैंडम फैक्ट्स थे। इसके सिवाय जो बाकी डिटेल के साइंस एंड टेक के टॉपिक्स हैं दोस्तों वो वर्कबुक में हम लोगों ने करे हैं, और जिन दोस्तों ने नहीं करे हैं मैं उनसे आग्रह करता हूँ कि ये टेलीग्राम चैनल पे जाके वो आज ही वर्कबुक को डाउनलोड करें और उसका प्रिंट आउट लेके क्लासेस को Unacademy के ऐप पे जाके साइंस एंड टेक्नोलॉजी की क्लासेस को देखें और पवनीत टेन कोड यूज़ करके वो क्लासेस को एक्सेस करके पूरे इश्यूज़ को समझें, और हम आगे के इश्यूज़ को इसी तरीके से कंटिन्यू करते रहेंगे। तो साइंस एंड टेक्नोलॉजी यहाँ पे ख़त्म होता है। Thank you.